Hello friends, welcome back to our channel. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे Allahabad high court group D group C exams के प्रैक्टिस सेट की, जिसमें हम लोग ज्ञान मुद्रा पब्लिकेशन के बुक को लगा रहे थे और उसमें प्रैक्टिस सेट नंबर वन से लेकर फोर तक जो है कंप्लीट हो चुका है। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव, ठीक है। हिंदी इंग्लिश जीएस का पोर्शन चल रहा था तो उसी को आज हम ये आगे शुरुआत करेंगे। और इसके पहले यूथ पब्लिकेशन का जो सॉल्व पेपर आया था, खासकर allahabad high court के एग्जाम्स के group C group D stenographer का 2019 से लेकर 2014 तक जितना भी पेपर हुआ था सारा कंप्लीट हो चुका है वीडियो। आप लोग चैनल पे पे जाइए, प्लेलिस्ट भी बना दिया है, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। और करंट अफेयर का allahabad high court का वो हो चुका है स्पेशल, उसी के लिए एक घंटे का वीडियो आप लोग देख लीजिए, उससे ज़्यादा हमें लगता है कि क्वेश्चन करंट अफेयर से नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। पहला क्वेश्चन की अगर हम देखते हैं तो हिंदी का है। हिंदी किस परिवार की भाषा ये बताना है, ठीक है। देखिए इसके अगर हम आंसर की बात करेंगे तो हिंदी जो होता है वो भारोपीय परिवार की भाषा है। आंसर बी पार्ट इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। अकाल का विलोम पूछा गया है। अकाल का विलोम क्या होता है? अकाल का विलोम सुकाल होता है। आंसर जो कि बी पार्ट में लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें यौगिक शब्द बताना है। यौगिक शब्द इनमें से कौन सा है? तो इसमें से D पार्ट हो जाएगा। गोपाल शब्द जो है ये यौगिक शब्द है, बाकी सारे यौगिक शब्द के अंतर्गत नहीं आते, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करें तो कवि वचन सुधा थी। कवि वचन सुधा क्या थी? तो कवि वचन सुधा जो है एक उपन्या, एक संपादक, इसके संपादक की बात करेंगे तो भारतेंदु हरिश्चंद्र थे, इन्होंने किया था। और ये जो है एक, एक क्या था, एक, एक पत्रिका थी, ठीक है। तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा पत्रिका। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखते हैं तो अज्ञेय जी को किस कृति पर जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? तो अज्ञेय जी को अगर हम देखें इसमें तो आंसर इसका हो जाएगा D पार्ट, कितनी नाव में कितनी बार, इसके लिए जो है इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। तो आंसर इसका जो होगा वो D पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। प्रत्यंग जो है किस प्रकार का उदाहरण है, सॉरी प्रत्यंग जो है किस समास का उदाहरण है ये बताना है। प्रत्यंग की बात करेंगे तो ये किस समास का उदाहरण होता है? तो ये है अव्यय भाव का जो है उदाहरण, ठीक है। प्रत्यंग में पर जो इसमें क्या लगा हुआ है, प्रा, प्रा जो है एक अव्यय है, जो अव्यय लगा हुआ तो इसलिए अव्यय भाव का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यह काम मैं आप कर लूँगा, पंक्तियों में आप क्या है, ठीक है। यह काम मैं आप कर लूँगा और यहाँ पे आप जो लिया गया है ये क्या है, किस प्रकार का सर्वनाम है ये बताना है। तो ये एक निजवाचक सर्वनाम होता है, आंसर बी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखना देखते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है इसमें से बताना। ओझा का उपाध्याय यानी कि ये तद्भव तत्सम दिया गया है तो ओझा का उपाध्याय सही होता है। केला का तत्सम कदली होता है, पसीना का तत्सम प्रशून्य होता है और कपास का तत्सम करपट गलत है। कपास का जो तत्सम होता है वो होता है करपास, ठीक है, करपास। तो आपका यही आंसर हो जाएगा बी पार्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा गलत है? जंगल की आग दावानल, आगे की सोचने वाला अग्रगामी, जो कि गलत है। आगे की सोचने वाला को कहा जाता है दूरदर्शी, ठीक है, दूरदर्शी। तो ये यही आपका गलत हमें बताना था, तो बी पार्ट हो जाएगा। जंगल की आग को दावानल कहते हैं, समुद्र की आग को बड़वानल और पेट की आग को जठराग्नि कहते हैं। तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, का व्यंजन के विषय में निम्नलिखित में से क्या सही है? तो का व्यंजन की अगर हम बात करेंगे तो इसके विषय में अगर देखा जाए तो अल्प प्राण व्यंजन के अंतर्गत आता है, अघोष वर्ण है, स्पर्शी व्यंजन है, कंठ ध्वनि की होता है। तो आपका आंसर इसमें ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है, अल्प प्राण, अघोष, स्पर्शी, कंठ ध्वनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संयुक्त क्रिया का भेद नहीं इनमें से? संयुक्त क्रिया के भेद की बात करेंगे तो D पार्ट है, नाम बोधक जो है संयुक्त क्रिया का भेद नहीं होता। शरीर के अंग के आधार पर दिए गए पुल्लिंग स्त्रीलिंग का जो है सही शब्दों शब्दों का सही जोड़ा जो है कौन सा नहीं है? तो उंगली एड़ी, उंगली और एड़ी ये दोनों स्त्रीलिंग शब्द हैं, तो ये तो सही है। कलाई तलवा पुल्लिंग लिखा है जो कि गलत है। कलाई की अगर हम बात करें तो कलाई जो है स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है, स्त्रीलिंग शब्द है। और तलवा जो है ये पुल्लिंग शब्द के अंतर्गत आता है, तो यही आपका आंसर बी पार्ट हो जाएगा। बाह जांघ ये दोनों स्त्रीलिंग है, हाथ पैर ये पुल्लिंग है दोनों, ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, जो कि गलत है। हस्तक्षेप का शुद्ध क्या होता है? हस्तक्षेप का शुद्ध की बात करेंगे तो हस्तक्षेप होता है, ना कि हस्तक्षेप होता है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। बिल्ली छत से कूद पड़ी, इसमें कौन सा कारक है? तो छत से कूद रही है यानी कि अलग हो रही है, तो इसमें अपादान कारक हो जाएगा, जिसमें इसका परसर्ग होता है से, ठीक है, तो आपका आंसर D पार्ट राइट हो जाएगा। राम ने खाना खाया होगा, इसमें खाया होगा में कौन सी क्रिया है? खाया होगा में क्रिया की बात कर रहा है तो इसमें संदिग्ध भूत क्रिया है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि कंफर्म नहीं है कि खाया है कि नहीं खाया, इसलिए यहाँ पे संदिग्ध भूत का ये उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन शब्दों में से कौन सा शब्द हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आता है? ठीक है, मतलब सबसे अंत में आएगा, इनसे ये बताना है। क्लीव, क्रम, कृषक, किसान, इसमें से कौन सबसे अंत में आएगा? तो वो आएगा क्लीव, ठीक है, बाकी सारे जो है पहले आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफूर होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? काफूर होना मुहावरे का सही अर्थ की अगर हम बात करेंगे तो हो जाएगा भाग जाना, ठीक है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। अंधों में काना राजा, इसका लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है गुणहीनों के बीच एक गुणवान व्यक्ति, तो उसको हम कह सकते हैं कि अंधों में काना राजा। किस रस का संचारी भाव उग्रता, गर्व, हर्ष आदि होता है? तो वो रस कौन सा है? तो वो है वीर रस, ठीक है, वीर रस का संचारी भाव उग्रता, गर्व, हर्ष ये सब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वार्णिक छंद है? इनमें से वार्णिक छंद की बात करें, सवैया जो छंद होता है ये वार्णिक छंद के अंतर्गत आता है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा। अब इसके बाद प्रश्न जो दिया गया है वो गद्यांश को पढ़ के हमें इसका आंसर देना है। गद्यांश को पढ़िएगा, हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन देखें तो सामाजिक और शारीरिक प्रक्रियाओं के पैमाने से दिक्कत कब आती है? इस गद्यांश के अनुसार अगर हम आंसर देखेंगे तो जब हम इसे जड़ मानक मान लेते हैं तब दिक्कत आने लगती है, तो आंसर बी पार्ट राइट हो जाएगा। 98.6 के संदर्भ में असत्य कथन बताना है इनमें से।
तो इस गद्यांश के अनुसार अगर देखें तो इसी नाम से एक कहानी लिखी गई जो कि ये गलत है। बाकी इसी नाम से दुनिया के कई देशों में एफ एम ए चैनल खुले, सही है। इसके नाम से एक सर्वाइकल गाइड है, ये भी सही है। 98.6 नाम से गीत बना, ये भी सही है। बाकी गलती क्या है, सी पार्ट गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सब इसके बाद इसमें अगर हम देखते हैं तो सब इंसान की पुरानी फितरत का हिस्सा रहा है, क्या रहा है, गद्यांश के अनुसार बताना इसका आंसर, तो वो है मापना, ठीक है। अगला प्रश्न है, जोनाथन हुसनैन ने क्या हाल ही में क्या किया? तो जोनाथन हुसनैन की अगर हम बात करेंगे तो इस गद्यांश के अनुसार एक लंबा शोध किया, गद्यांश को पढ़ेंगे तो आपका आंसर इसमें सी पार्ट निकल के आएगा। मानव शरीर के तापमान के संदर्भ में सही कथन चुनना है इनमें से, तो इसमें अगर सही कथन की बात करें तो ए पार्ट है, बड़ों के मुकाबले बच्चों का थोड़ा ज़्यादा होता है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए पार्ट हो जाएगा, बाकी सारे गलत हैं। ये हो गया हिंदी के पोर्शन। अब हम देखेंगे जीएस के पोर्शन की, ठीक है। पहला क्वेश्चन अगर हम जीएस की बात करें तो नवंबर 2021 में सीवी आनंद बोस को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? सॉरी, नवंबर 2022 में सीवी आनंद बोस को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो वह है पश्चिम बंगाल के राज्यपाल। आंसर जो है D पार्ट हो जाएगा। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी, ठीक है। तो वहाँ के राज्यपाल सीवी आनंद बोस बनाए गए हैं अभी हाल ही में, रिसेंट में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी का अध्यक्ष हाल ही में कौन सा देश बना है? तो जी ट्वेंटी का अध्यक्ष जो बनाएगा वो भारत को बनाया गया है अभी हाल ही में, तो आंसर बी सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। इस वर्ष का जो अध्यक्ष हुआ है, अध्यक्षता किसने किया है, वो इंडोनेशिया में हुआ, यह भी याद रखिएगा। इसके बाद भारत करेगा 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 का पुरुष एकल पेरिस मास्टर खिताब किस टेनिस खिलाड़ी ने जीता है? तो उस टेनिस खिलाड़ी का क्या नाम है? तो उसका नाम है Holger Rune. Answer B part right हो जाएगा। कौन सा एयरपोर्ट दुनिया का पहला सौर ऊर्जा से संचालित हवाई अड्डा बन गया है? तो वो कौन सा एयरपोर्ट है? तो वो है Cochin international airport. Answer C part इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। महाशिवरात्रि समारोह में जो है कहाँ 21 लाख दीपक जलकर गिनीज रिकॉर्ड बनाया गया है, तो वो कहाँ पर जला है? तो इसके अगर हम आंसर की बात करेंगे तो आंसर हो जाएगा सी पार्ट, ये उज्जैन में, मध्य प्रदेश उज्जैन में जला है। आंसर सी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। मार्च 2022 में क्रिकेट दिग्गज शेन वार्न का बावन वर्ष की अवस्था में निधन हो गया। वो किस देश के पूर्व क्रिकेटर थे? शेन वार्न जो थे ये थे ऑस्ट्रेलिया के, तो आपका आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। गीता रहस्य नामक पुस्तक के लेखक कौन है? गीता रहस्य की अगर हम बात करेंगे तो यह है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। आंसर सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए क्या प्रयोग में लाते हैं? तो स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए क्रोमियम और निकल का प्रयोग करते हैं, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। कौन सा प्राकृतिक बहुलक है इनमें से? प्राकृतिक बहुलक की बात करें तो सेलुलोज जो है ये प्राकृतिक बहुलक के अंतर्गत आता है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? संथाल विद्रोह जब हुआ था तो उसमें सिद्धू कानू और भैरव चांद ये भाई थे, इन्होंने जो है नेतृत्व किया था, तो आपका आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा, ए व बी दोनों। कब हुआ था? तो अठारह सौ पचपन और छप्पन के अंतराल के बीच में ये हुआ था, ठीक है। संथाल एक जनजाति है, संथालों ने विद्रोह किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव का आयोजित कहाँ हुआ है? तो ये आयोजन हुआ है उन्नीस सौ सत्तानवे में आयोजित हुआ था। आंसर इसका जो है सी D पार्ट हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तानवे।
अगला प्रश्न है, एक पिकोग्राम किसके बराबर होता है? तो एक पिकोग्राम की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पिकोग्राम की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा सी पार्ट, ठीक है, दस की घात माइनस बारह ग्राम होता है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। मूर्ति पूजा का प्रारंभ कहाँ से माना जाता है? मूर्ति पूजा के प्रारंभ की अगर हम बात करेंगे तो ये मानते हैं पूर्व आर्यकाल से, आंसर जो है ए पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो जजिया कर जो है किसके शासनकाल में पुनः लगाया गया था? जजिया एक कर है एक प्रकार का, जो ये स्पेशली हिंदुओं के ऊपर लगाया जाता था, तो ये पुनः मतलब दोबारा कब लगा? दोबारा औरंगजेब के काल में लगाया था औरंगजेब ने, तो आंसर बी पार्ट राइट हो जाएगा। निम्नलिखित उद्देश्यों में से कौन सा एक भारत के संविधान की उद्देशिका में सन्निविष्ट नहीं है? इनमें से क्या जो है भारत की उद्देशिका संविधान की उद्देशिका में जो है लिखा नहीं है, तो वह है आर्थिक स्वतंत्रता, ठीक है, आंसर बी पार्ट राइट हो जाएगा। जीएनपी और जीडीपी में क्या अंतर है? जीएनपी और जीडीपी की अगर हम बात करेंगे तो इसमें अंतर है विदेशों से शुद्ध साधन का अंतर होता है, आंसर डी पार्ट हो जाएगा। जीएनपी में होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट और जीडीपी में होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। भारत के विनिवेश आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारत के विनिवेश आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे G V Ramakrishna, answer A part हो जाएगा। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की सकल प्रजननता दर क्या थी? तो जनगणना 2011 के अनुसार वो थी दो दशमलव दो दशमलव चार, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक कौन है? तो वह हैं आर्सेनिक, ठीक है, आर्सेनिक वजह से जो भूमिगत जल प्रदूषण हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय ये कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसकी स्थापना चित्रकूट में हुई है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? लसिका कोशिकाओं की बात करें तो तिल्ली में बनती है, आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। औरंगजेब द्वारा चलाया गया जिहाद का अर्थ क्या है? औरंगजेब द्वारा चलाया गया जिहाद का अर्थ होता है दारुल इस्लाम, आंसर बी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उद्यमियों के सभी प्रश्नों का समाधान करने के लिए कौन सा पोर्टल जो है विकसित किया गया है? तो उस पोर्टल का नाम क्या है? तो उसका नाम है वन स्टॉप पोर्टल, ठीक है, आंसर ए पार्ट इसका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न, ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो उस राज्य का नाम क्या है? तो उस राज्य का नाम है हिमाचल प्रदेश, जो कि सी पार्ट में लिखा हुआ है, जो कि ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य बन गया है, ठीक है। गोवा में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो ये शुभारंभ निर्मला सीतारमण जी के द्वारा किया गया है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, जो कि हमारे देश की ये वित्त मंत्री हैं और इन्हीं के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चेंज द फॉलोइंग वॉइस, ठीक है, change the voice of following sentence, यानी कि एक्टिव से पैसिव बनाना है। Her manners pleased us very much, यहाँ पे हमें जो है आ, क्या बताना है, इसका पैसिव वॉइस बनाना है। तो इसके पैसिव की अगर हम बात करेंगे तो हो जाएगा we are very much pleased with her manner, जहाँ पर प्लीज्ड आ जाए उस तरीके से यहाँ पे हम जोड़ देते हैं वी वी वर, ठीक है, we were very much, we were very much pleased with her manners, आपका आंसर इसमें डी पार्ट राइट हो जाएगा। The driver was blowing the horn, ठीक है, the driver was blowing the horn, यहाँ पे जो है इसका पैसिव कैसे बनेगा, पैसिव की अगर हम बात करेंगे तो इसमें देखिए जो ऑब्जेक्ट है द हॉर्न, तो उसको हम पहले सब्जेक्ट के रूप में लिख लेंगे, तो द हॉर्न हो जाएगा, वाज का वाज होगा, ब्लोइंग लिखा है तो इसका बीइंग ब्लोज कर दिया जाएगा, और इसके बाद जो ड्राइवर लिखा उसको बाई सब्जेक्ट, तो आंसर आपका बी पार्ट है, the horn was being blown by the driver, तो आपका आंसर बी पार्ट राइट हो जाएगा। Fill in the blanks with correct preposition, preposition भरना है, I am used, ठीक है, I am used such hardship, यहाँ पे हमें भरना है कि प्रीपोजिशन भरना है, क्या हो जाएगा। तो अगर हम इसमें आंसर की बात करते हैं तो इसमें क्या भर दें जो करेक्ट हो जाए, तो यहाँ पे टू भरा जाएगा, ठीक है। I am use to such, use के साथ टू का प्रयोग करते हैं तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। I was astonished the sad news, अब यहाँ पे हम क्या भर दें, एस्टोनिश्ड के साथ अगर देखा जाए तो यहाँ पे एट भरा जाएगा, ठीक है, एट, तो इस तरीके से करेक्ट हो जाएगा। Next question, find out the subject following the sentence, subject बताना है। The little tree was covered with needles instead of leaves, यहाँ पे हमें सब्जेक्ट की बात कर रहा है तो सब्जेक्ट हो जाएगा द लिटिल ट्री, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब के पहले जो लिखा होगा वो सब्जेक्ट होता है। हेल्पिंग वर्ब क्या है, वाज है, वाज के पहले द लिटिल ट्री लिखा है तो आंसर ए पार्ट राइट हो जाएगा। The rich merchant was passing by the shoe shoe maker windows, अब यहाँ पे जो द रिच मर्चेंट लिखा हुआ ये क्या है, ये एक सब्जेक्ट है इसका, तो आंसर ए बी पार्ट इसका राइट हो जाएगा, a rich merchant. What type of nouns are two or more words that create a noun? This noun are sometimes one word or word joined by hyphen. तो उसको हम क्या कहेंगे, जो जो दो वर्ड होते हैं उसके बीच में हाइफन यानी कि इस तरीके से लकीर लगी होती है, वो जो शब्द बनता है उसको हम किस नाउन के तहत रखेंगे, <clears throat> तो इसका आंसर हो जाएगा वो कंपाउंड नाउन के अंतर्गत आता है, ठीक है। This noun can be counted, they have singular and plural form and can be used with a number, यानी कि ये नाउन जो है वो काउंट यानी कि गिना जा सकता है और वो सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म रखते हैं, can be used with a number, number के साथ प्रयोग किया जा सकता है, तो उसको हम किस नाउन के तहत रखेंगे, तो उसको हम काउंटेबल नाउन के तहत रखेंगे। आंसर सी पर राइट हो जाएगा। Fill in the blanks with pronoun, correct pronoun. He was an only child so he had to learn how to amuse dash, यहाँ पे हमें भरना है क्या प्रोनाउन भर दें करेक्ट सेंटेंस के अनुसार अगर देखेंगे तो ये पार्ट हो जाएगा हिमसेल्फ, ठीक है, हिमसेल्फ अगर भर दे रहे हैं तो ये करेक्ट हो जाएगा। They always defend, they always defend dash if you blame one the other will spring to her aid, यहाँ पे हम क्या भर दें जिससे कि ये सही हो जाए, सही करेक्ट। तो अगर हम इसके आंसर की बात करेंगे तो बी पार्ट भरा जाएगा वन अनदर, ठीक है, they always defend one another, यानी कि दे मीन्स एक से ज़्यादा है तो वहाँ पे वन अनदर लगा जाएगा, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। Find out the types of the adverb of underline word. Extremely ये कौन सा एडवर्ब है ये बताना है। It is extremely hot today, यहाँ पे एक्सट्रीमली जो लिखा हुआ है कौन सा एडवर्ब है, तो टाइप ऑफ एडवर्ब की बताऊँ तो यहाँ पे एडवर्ब ऑफ ये डिग्री की बात कर रहा है, adverb of degree, answer B part हो जाएगा। प्लीज वेट पेशेंटली, अब यहाँ पे जो पेशेंटली लिखा है ये कौन सा वर्ड एडवर्ब में लिखा हुआ है तो ये एडवर्ब ऑफ मैनर की बातें कर रहा है, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> करेक्ट एडजेक्टिव भरना है। The women the women the women lives in small hut, ठीक है, यहाँ पे क्या भर जाए तो स्मॉल हट यानी छोटी झोपड़ी है, झोपड़ी में वोमेन रह रही है, तो यहाँ पे क्या भर जाए रहती है, तो इसके अगर हम आंसर की बात तो पुअर भरा जाएगा, ठीक है, poor woman, poor poor poorest more poor, तो यहाँ पर पुअर भरा जाएगा कॉमन। तो poor woman lives in small hut. See he saw it with his dash eyes, ठीक है, he saw it with his, तो उसने देखा अपनी आंखों से। अब यहाँ पे इसमें क्या भर दें करेक्ट, तो यहाँ पे भरा जाएगा सी पार्ट ओन, ठीक है, ओन माने अपनी स्वयं की, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा ओन, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो he was a man of ambition, यहाँ पे क्या भर दिया जाए तो यहाँ पे भरेंगे ग्रेट, ठीक है, he was a man of great ambition, तो आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। Choose the correct alternative of underline word, ठीक है, I can't I can't I can't allowed to make jokes in the class. अब मेक की जगह पे हम क्या दूसरा भर दें जिससे कि ये जो है वर्ड सही रूप से बना अल्टरनेटिव, इसका अल्टरनेटिव भरना है तो यहाँ पे बी पार्ट है क्रैक, ठीक है, crack joke in the class, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। He was to speak to me, यहाँ पे स्पीक के टू स्पीक की जगह पे क्या भरा जाएगा तो टू स्पीक की जगह पे स्पीकिंग भर दिया जाएगा, ठीक है। This is best Mexican restaurant in the country, यहाँ पे क्या भर देंगे डैश में, तो this is, <clears throat> अब यहाँ पे आर्टिकल भरना है, ठीक है, तो यहाँ पे आर्टिकल हो जाएगा दा, ठीक है, दिस इज द बेस्ट, यहाँ पे जो है कंपैरिजन किया रहा है, this is the best Mexican restaurant in this country, in the country, यानी कंट्री में सबसे बेस्ट मैक्सिकन रेस्टोरेंट यही है, तो यहाँ पे दा ही भरा जाएगा, डेफिनेट प्रोनाउन के लिए यहाँ पे डा भर दा भरा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो I can't live on five hundred dollar a month, ठीक है, मैं पाँच पाँच सौ डॉलर पर एक महीने पर नहीं रह सकता, तो यहाँ पे हम क्या भर देंगे, तो यहाँ पे भरा जाएगा नो आर्टिकल, ठीक है, कोई आर्टिकल नहीं भरा जाएगा, सही है। What is the masculine of mistri, मिस्त्री का मैस्कुलिन जेंडर बताना है, यानी कि ये मिस्त्री शब्द फेमिनिन है, इसका मैस्कुलिन क्या होता है, इसका मैस्कुलिन हो जाएगा मास्टर, ठीक है। What is the feminine of sultan, तो सुल्तान का फेमिनिन जेंडर होता है सुल्ताना, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। What is the singular form of scissor, scissor का हमें सिंगुलर फॉर्म बताना है, तो सीजर्स का सिंगुलर फॉर्म हो जाता है सीजर, ठीक है, जो कि ए पार्ट में लिखा हुआ, सॉरी इसका हो जाएगा बी पार्ट सीजर्स, ठीक है, सीजर्स का सिंगुलर भी सीजर्स ही होगा, ये याद रखिएगा, बी पार्ट इसका सही हो जाएगा। What is the plural form of leaf, leaf का प्लूरल फॉर्म बताना, तो लीफ का प्लूरल फॉर्म होता है लीव्स, ठीक है, जो कि सी पार्ट में दिया गया है। Which which of these use to separate short coordinate clause of a compound sentence, ठीक है, तो अगर जैसे कंपाउंड सेंटेंस है उसमें जो सेपरेट किया जाएगा शॉर्ट कोऑर्डिनेट क्लॉज, तो वहाँ पे कौन सा चीज़ लगाया जाएगा तो जिससे कि वो सेपरेट हो जाए, तो वहाँ पे कामा लगाया जाता है, आंसर बी पार्ट राइट हो जाएगा। Which of these which of these use which of these is use to separate a series of loosely relatively clauses, ठीक है, तो वहाँ पे क्या भरा जाएगा, तो वहाँ पे सेमी कॉलन भरा जाएगा, आंसर इसका सी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है।
तो ये था आज का ओवरऑल वीडियो जिसमें हम लोगों ने देखा। वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तक, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए, और शेयर करना तो मत भूलना, ठीक है। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.